अगर आपको सेम टूसम कुछ इस तरह का इंट्रो क्रियेट करना है अपने यूटूब वीडियोस के लिए तो आप लोगों को दो इनपोर्टेंट काम करना है पहला है आप लोगों को काइन मास्टर एप्लिकेशन डाउनोड करना है गूगल प्लेइ स्टोर से या फिर अगर आपको बीना वाटर मार्क वाला चाहिए तो आप लोगों से डाउनोड कर लेना और सेकेंड है आप लोगों को इस वीडियो को एंड तक देखते रहना ताकि आपको एडिटिंग सीखने में कोई दिक्कत ना है ओके गाइस तो चले फिर बीने किसी वेट किये आज की कमाल क की वीडियो को आज हम स्ट्राट कर लेते हैं ओके तो गाइस कानमस्टर अप्लिकेशन ओपेन करते हैं आपके सामने कुछ इस्तिराखा इंटर्परस देखने को मिलेगा तो यहां से आप लोगों को क्रियेट ना पर क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहां से 16 एंटु 9 उसलेट करना है और यहां से आप लोगों को next कर दाना है ठीक है ओके तो गाइस इसकाबात image सेक्षन पर क्लिक कर दिना है और यहां से आप लोगों को black color को select करना है और इसकी duration को आप लोगों थोड़ासा increase कर लना है लोगों को आप लोग प्ली इसके बत क्रोमा के पर क्लिक करने है और यहां से इसको ऑनेबल करने और नेक्स्ट आप लोगों को उपर से रायट क्लिक करने है ठीक है मज़ा आया ओके तो गैस इसके बात आप लोगों को इस जगा पर आ जाना है जहां पर आपका इस तरह का create हो रहा है animation और इसके बात layer icon पर click कर दना है और media पर click कर दना है और media पर click करने के बात आप लोगों को अपने logo को add कर दना है अपने YouTube channel के logo को ok तो गैस आप लोग आपने लोगो को आपने वीडियो के सेंटर पे इसको एड़ कर देना है और इसको बात उपर थ्री डॉट आइकोन पे किलिक कर देना है और इसको यहाँ से send to back कर देना है और आपनी लोगो की duration को थोड़ा सा increase कर देना है अगर आप लोगो का लोगो थिक से एड़ नहीं हुआ है तो आप लोगों इसको ठीक करना है ओके तो बास यहां पर मैं अपने लोगों को ठिक जगापर एड पर क्लिक के दिना है और टेक्स्ट आइकॉन पर क्लिक करने के बाद आप लोगों का अपने यूटूब चैनल को यहां पर लिख देना है और text को आप लोग इसको नीचे साइड में इसको add कर लेना यहां पर और इसके बात आप लोगों को font icon पर click कर देना है और यहां से आप लोगों को इस font को select कर लेना है अगर आपका कारिन मैस्टर में इस तरह का font नहीं है तो यहां से आप लोग download कर लेना ओके तो गैस इसके बात मैं color icon पर click कर लता हूँ और color icon पर click करने के बात मैं इस color को मैं select कर लता हूँ और इसके बात मैं out line पर click कर लता हूँ और out line को click करने के बात यहां से मैं इसको enable कर लता हूँ और यहां से मैं इसको थोड़ा सा decrease कर लता हूँ और इसके बात मैं glow icon पर क्लिक कर लता हूँ और इसको भी मैं enable कर लता हूँ ओके तो ग्वाइस इसके बात आप लोगों को in animation पर क्लिक कर देना है और in animation पर क्लिक करने के बात सबसे last पर आ जाना है आप लोगों को और सबसे लास्ट इन एनिमेशन को सेलेट कर लेना है और उपर से डन कर लेना है ओके ओके तो गैस इसको बात आप लोगों को अपने वीडियो पर इस जगह पर आ जाना है और जहां पर आप लोगों का टेक्स्ट इन हो रहा है तो यहां से आप लोगों को मीजिक पर क्लिक के दना है और यहां से आप लोगों को एक साउंड को एड़ कर लेना है और अगर आपका कानेमैस्टर में इस तरह साउंड नहीं है तो आप लोग यहां से डाउनलोट कर लेना है उपर से इस रहुत इसके बाएश बात остra part को यहां से कट कर देना तो यहां से में ओके तो गाइच यहां पर मैं अपने इंट्रो को एकदाम पर्फेक्ट ले एडिटिंग कर लिया हूं तो इसके बाद मैं सहर आइकोन पर क्लिक कर लता हूं और रेजलूशन को फूल एजडी रख दिना है और फ्रेम रेट को 30 के आसपास एंड बीट रेट को आप लोग 10 के अचले प्र मिला चाफ और यहां से आप ओना को अधर ऊके ऊंके रहीं होगा है तो ग्रफश घृष आई हौप आप आज की इसहले वीडियो को पसंद कि होंगे सब्सक्राम है और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब अपने के तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले घंटे को पर भी क्लिक करना ओके तो चैनल आज के लिए इतना है बाइबाइबाइट टिक किया